सो, जैसे मैंने कहा था कि BLOCKCHAIN के अंदर कुछ रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ डिफाइंड होती है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पे आपको कोई ना कोई इंसान तो लगाना ही पड़ेगा। इसका एक सिंपल एग्जांपल अगर हम ले तो बैंक में जैसे हम जाते हैं तो वहाँ पे कैशियर होता है, क्लर्क होता है, प्यून होंगे, ब्रांच मैनेजर होंगे, तो ऐसी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऑलरेडी डिफाइंड होती है और वो रिस्पॉन्सिबिलिटी पे काम करते लोग ऑलरेडी वहाँ पे प्रेजेंट होंगे। वैसे ही BLOCKCHAIN के अंदर भी कुछ रोल्स डिफाइंड है जिसको आपको किसी ना किसी को तो असाइन करना ही पड़ेगा। अभी ये रोल्स कौन से हैं? सबसे पहला आता है BLOCKCHAIN यूज़र। जो कोई भी BLOCKCHAIN यूज़ कर रहा है वो आपका BLOCKCHAIN यूज़र है। जैसे मेरे कंपनी का अगर पूरा स्टाफ है तो वो बन जाएगा BLOCKCHAIN यूज़र। जो दूसरा रोल आता है वो है रेगुलेटर। रेगुलेटर यानी कि जो सब पे नज़र रखेगा, हर एक चीज़ जो BLOCKCHAIN के अंदर हो रही है उस पे नज़र रखेगा। अभी अगर मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल दूं, स्कूल में जब एग्ज़ाम ली जाती है तो क्या बच्चों को पहले बताया जाता है कि एग्ज़ाम के अंदर यही क्वेश्चंस पूछने में आएंगे? नहीं, नहीं बताया जाता है। क्यों? क्योंकि अगर उनको बता दिया जाएगा कि एग्ज़ाम में यही क्वेश्चंस आने वाले हैं तो वो उतना ही पढ़ के आएंगे। वैसे ही रेगुलेटर जब एक BLOCKCHAIN पे नज़र रख रहा है तो थोड़े दिनों में, थोड़े महीनों में उसको पता चल जाएगा कि BLOCKCHAIN के अंदर क्या पैटर्न चल रही है, रोज़ के दिन में क्या चीज़ें हो रही है जो रेगुलर है, जो कॉमन है और वो होने ही वाली है, और उससे उसको एक पैटर्न पता चलता है और वो पैटर्न को फॉलो करके वो कुछ ऐसा ट्रांजैक्शन भी कर सकता है कि जिससे उसको ज़्यादा फ़ायदा हो जाए। जैसे सिंपल एग्जांपल अगर हम स्टॉक मार्केट की बात करें तो स्टॉक्स में अगर आपको पता चल जाए कि आज से इतने टाइम में अगर मैं स्टॉक्स में इन्वेस्ट करूंगा तो एक महीने के बाद मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट हो जाएगा। वैसे ही रेगुलेटर को भी पता चलने लगता है कि अगर मैंने ऐसा कोई ट्रांजैक्शन कर दिया तो मेरा फ़ायदा अच्छा खासा है। इसलिए यूजुअली BLOCKCHAIN में रेगुलेटर्स को ट्रांजैक्शन करने का परमिशन नहीं होता है। तो ये हो गए दूसरे जो है रेगुलेटर। तीसरा आता है BLOCKCHAIN डिज़ाइनर, फ्रंट एंड। अभी कोई भी BLOCKCHAIN होता है, जैसे एक सिंपल एग्जांपल लें तो एक मोबाइल का एप्लीकेशन होता है, उसमें एक्चुअली तीन चीज़ें होती है। सबसे पहला आता है बैक एंड, दूसरा आता है फ्रंट एंड और तीसरा आता है यूआई। जो सबसे पहला है बैक एंड, वो कोडिंग होता है, जहाँ पे कोडिंग करके एक एप्लीकेशन बनाई जाती है। जो यूआई होता है, जो सबसे आगे हमें दिखता है, वो वो चीज़ है जो हम अपने फ़ोन में इंस्टॉल करके यूज़ करते हैं। अभी इन दोनों के बीच में आता है फ्रंट एंड। फ्रंट एंड दो तरीके के होते हैं, एक तो यूआई को भी फ्रंट एंड कहा जाता है क्योंकि वो हमें दिख रहा है, और दूसरा फ्रंट एंड जो किसी को पता नहीं होता है वो वो चीज़ है कि जब बैक एंड बनता है तो वो तो कोडिंग से बनता है। अभी अगर मैं एक धंधे वाला हूँ, मुझे एक अपना एप्लीकेशन बनाना है तो मुझे तो कोडिंग आता नहीं है, तो जो डेवलपर है वो क्या करते हैं, कोडिंग से एप्लीकेशन बनाते हैं। अभी वो एप्लीकेशन में जो डेटा डालना होता है, जैसे अगर मेरा एक स्कूल का एप्लीकेशन है तो स्कूल के बारे में डाल दिया, स्कूल का क्या रिजल्ट आया पिछले साल का वो डाल दिया। अभी वो हर साल नया चीज़ें आता है, तो हर साल आप एप्लीकेशन वाले को फ़ोन नहीं करेंगे कि मुझे ये डाल के दे दे, वो आपको एक ऐसा पैनल बना के दे देगा जहाँ पे आपको सब डेटा एंट्री कर देना है और वो एप्लीकेशन में दिखने लगेगा। तो वो भी एक तरीके से फ्रंट एंड है जो आपका कोडिंग बैक एंड में हो रहा है उसको चेंज करके एप्लीकेशन के अंदर दिखाने लगेगा। तो ये तीन चीज़ें होती है, बैक एंड, फ्रंट एंड जहाँ पे यूज़र्स नहीं आते, जहाँ पे जो एडमिन होता है, जो एप्लीकेशन का ओनर होता है, वही उसके अंदर चेंजेस करता है। और जो तीसरी चीज़ आती है वो है फ्रंट एंड। फ्रंट एंड में जो आपका एंड कस्टमर है वो आपका फ्रंट एंड यूज़ करेगा। तो अभी इसके अंदर BLOCKCHAIN के अंदर भी दो तरीके के डेवलपर्स होते हैं। एक BLOCKCHAIN का फ्रंट एंड आपको डिज़ाइन करके दे देंगे कि जिसके ऊपर आप सभी को काम करना है। आपको अगर एक स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बनाना है तो भी उसी के अंदर टाइप करके डाल देना है, वो बैक एंड में प्रोग्रामिंग में चेंज होके BLOCKCHAIN के अंदर इंप्लीमेंट हो जाएगा। और दूसरा जो नेटवर्क ऑपरेटर आता है वो है बैक एंड, जो BLOCKCHAIN का पैटर्न कैसा है, BLOCKCHAIN बना कैसे है, कोडिंग से वो ऑपरेट करेगा। तो इसके अंदर दो कैटेगरी है, एक फ्रंट एंड का डिज़ाइनर आएगा आपका और एक बैक एंड का डेवलपर आएगा आपके लिए। जो फिफ्थ इंपॉर्टेंट रोल है वो है प्रोसेसिंग प्लेटफॉर्म्स। प्रोसेसिंग प्लेटफॉर्म यानी कि क्या, अगर मेरे ऑफिस में 20 कंप्यूटर हैं और 10 ही आदमी है तो 10 कंप्यूटर फ्री पड़े हुए हैं, तो मैं क्या कर सकता हूँ, उन 10 कंप्यूटर्स को भी ब्लैक BLOCKCHAIN network में कनेक्ट कर दूंगा, जिससे क्या होगा, BLOCKCHAIN का प्रोसेसिंग पावर बढ़ जाएगा। अभी इसका एक सिंपल एग्जांपल मैं आपको अगर दूं तो मैंने पहले कहा था कि जो जो डिवाइसेस BLOCKCHAIN में कनेक्टेड है उसी का प्रोसेसर यूज़ करके BLOCKCHAIN फंक्शन कर रहा है। तो इस तरीके से क्या होगा, अगर 10 मेरे पास फ्री डिवाइसेस पड़े हैं तो मैंने उनको कनेक्ट कर दिया तो उन सब का भी रैम, उन सब का भी प्रोसेसिंग पावर BLOCKCHAIN में ऐड हो जाएगा, जिससे मेरा BLOCKCHAIN ओवरऑल फास्ट हो जाएगा। तो ये होता है फिफ्थ जो है प्रोसेसिंग प्लेटफॉर्म्स। अभी छठा चीज़ आता है डेटा सोर्सेस। अभी जो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स, रूल्स, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ वो सब डालने के लिए आपको एक डेटा सोर्स चाहिए होगा। डेटा सोर्स यानी कि एक डेटा एंट्री का बंदा भी हो सकता है या फिर एक अकाउंटेंट हो सकता है जो आपका रूल्स रेगुलेशन सब एंट्री कर दे। तो ये हर एक हर एक जो चीज़ BLOCKCHAIN में जाने वाली है उसका डेटा जो आप फीड करेंगे BLOCKCHAIN के अंदर, जो इम्प्लीमेंट होगा BLOCKCHAIN के अंदर, उसके लिए आपको चाहिए डेटा सोर्सेज। अभी ये डेटा सोर्सेज ऑटोमेटेड भी हो सकते हैं जो ऑटोमेटिकली रेगुलरली चेंज करते रहे उसको, या फिर आप एक बंदे को भी वहाँ पे हायर करके रख सकते हैं। और जो आखिरी चीज़ आती है वो है सर्टिफिकेशन अथॉरिटी। इसमें भी दो कैटेगरी है। जैसे आपको पता होगा कि अगर आपको एक टेलीकॉम कंपनी रन करनी है इंडिया में तो आपको चाहिए काफ़ी सारे सर्टिफिकेट्स, गवर्नमेंट अप्रूवल्स, ऐसे सारे अप्रूवल्स इकट्ठा करेंगे तभी आप अपना एक टेलीकॉम कंपनी चला पाएंगे। वैसे ही अगर आपको एक BLOCKCHAIN भी रन करना है तो आपको गवर्नमेंट से काफ़ी सारे अप्रूवल्स लेने पड़ेंगे। वो सर्टिफिकेट्स मैनेज करती हुई एक सर्टिफिकेशन अथॉरिटी आप रख सकते हैं। और जो दूसरा कैटेगरी है सर्टिफिकेशन अथॉरिटी में, वो जैसे हमने पहले देखा कि परमिशंस दी जाती है BLOCKCHAIN के अंदर हर एक आदमी को। वो परमिशंस मैनेज करते हैं डिजिटल सर्टिफिकेट्स। आपको एक डिजिटल सर्टिफिकेट दिया जाएगा कि आप इतना इतना काम कर सकते हैं। तो BLOCKCHAIN के अंदर भी दो तरीके के सर्टिफिकेशन अथॉरिटी होते हैं, जो एक गवर्नमेंट साइड का सर्टिफिकेशंस मैनेज करते हैं और एक सबके परमिशंस मैनेज करते हैं। तो ये थे कुछ रोल्स जो BLOCKCHAIN के अंदर हर एक आदमी का रोल डिफाइन करते हैं और हर एक के काम उसके अंदर डिफाइंड होते हैं। तो इतना चीज़ें आप याद रखिए। उसके बाद हम आगे देखेंगे कि BLOCKCHAIN के यूज केसेस क्या हैं, कि अलग-अलग इंडस्ट्री में BLOCKCHAIN कैसे यूज़ होता है। Thank you so much for watching this video.